एलो, नमस्कार किसान साथियों मेरा नाम दलभीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है और आज मैं आपके लिए एक खेती से जुड़ी नई वीडियो लेकर आया हूं इस वीडियो में आज मैं आपको बताता हूँ कि गवार की खेती किस तरिके से गरे जिससे में ज़्यादा से ज़्यादा इंकम प्राप्त हो गवार की खेती के लिए उप्यू कुछ में कौन सा है गवार की खेती के लिए फसल चकर पनाना क्यों जुरूर यह है गवार की खेती के लिए कौन सा आएसे सिछेतरों में की जाती है गौः के लिए जल प्रबंधन का होना बहुत जुरूरी है और इससे के प्रलिए के लिए को कौन कौन से साथ ने रखे जिसके की बीजगाओं कौन सो परतिसाथ तक हो जिससे कि हमें कम खर्चवा कम समय में ज्यादा से ज्यादा वसल की पैदावार प्राप्त हो जिससे कि हमें एक अच्छे इंकम प्राप्त हो इस वीडियो को अंत तक जुरूर देखे ताकि आपको ख प्राट करते हैं इसे बाज़रे के साथ मिलाके बॉयांजा सकता है इसे अरी सटी के रूमार करते हैं इसका अच्छा दाम इन करते है इससे किसान सलजाना लाके क्माई कर सकती है इसकी खेती मुक्यतों पर राजस्तान, हरियाना, उत्तरपदेश, एंपिवा, माराष्टर के कुछ इस्षों में की जाती है माराष्टर में लगबग 9.26 में इसकी खेती की जा रही है कर्शी विवा के अधिकारियों ने बताया कि पस्वों को गवार खिलाने से उनमें तागत आती है तो धारू पस्वों की दूद देने की समता में वर्दी होती है गवार से गौंद का निर्मान भी किया जाता है गवार गम का प्योग अन्यक उत्पादों में होता है गौर्पली से स्वादिष्ट सबजी बनाई जाती है इसका इस्तेमाल दालता सूप बनाने में भी क्या जाता है ग्रामिन चेतरों में यह एक काफी लोग फिडिया फसल है हलो नमस्कार मेरे शूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे शूटूब चैनल का नाम इंडिन टेक्निकल फारिमिंग है आज मैं आपको सक्तिवर्दक की एक्स टैन वराइटी के बारे में मैं बताऊंगा इसकी कुछ विश्यस्ता है है एक्स्टैन वराइटी की पैदावार सबसे अच्छी होती है यह गोहर बिलकुल वाइट होता है इसके दो केजी पैकेट की किमत लगबग चर सुरूप गया सपास होती है इसकी वहाई सबसे ज़्यादा अरियाना में की जाती है इसकी वहे Pati महली मध्यां वहं भारी मिट्टी में की जाती है यह वराइटी रफं टप वराइटी इया रराइटी कम पानी वहेश्यादा पानी दौंस में अच्छी पैदावार प्रकार देती है इस वराइटी में किसी भी प्रकार की कोई विमारी निया थी ये स्वालौ प्राणी वराइटी है इसकी पैदावार अच्छी होती है अगर यह आपको व्यूडियो पसंद आए तो इस व्यूडियो को लाइक शेयर इंडिन टेकनिकल फर्मिंग को स्ब्सक्र ये भूमी नंबर 6 गवार की खेत्ती के लिए जलवाई हो नंबर 7 खेत की त्यारी बराट फसल पत्ति या फसल चक्कर नंबर 9 बीज का चुनाओ बीज के उननत किसमे बीज का उपचार बीज की मात्रा नंबर 10 बिज्जाई या फसल की बुआई नंबर 11 फसल की बुआई थता ऐसी चेत्रों में नंबर 12 खर्पतवार की रोगताम नंबर 13 तिस दिन गे बाद निराई या भूडाई नंबर 14 तिस दिन बाद शिचाई नंबर 15 जल का परबंदन नंबर 16 कीट वा रोग का परबंदन नंबर 16 इंसेक्टिस साइड वेट टोनिक का सप्रे मरस्ता कटाई फिर कडाई फिर पंडारन ये मुक्के सावधानी है जो में गुआर की फसल में रखनी चाहिए गुआर की खेती के लिए उप्यूकत समय है गुआर की खेती खरीब और गर्मी के मौसम में की जाती है कालिन फसल की बुआई के लिए मई मेंने का परतम खोड़ा उप्यूकत समय है जाई आप नेरी पानी से भी कर सकते हैं देरी से बुआई करने पर पैदावार पर प्रत प्रुबाव पड़ता है। वर्षा रितुक की फसल की भुवाई के लिए जून वा जुलाई उप्युकत समय है। वर्षा दारी छेतरों में जुलाई मा में वर्षा आगमन के समय ही गवार की भुवाई कर देनी चाहिए। बजार में बाजरा की बहुत सी वर्षा अपलुफ्द होती है। मैं मैने में हम अगेति वर्षा वर्षा प्चेति वर्षा या फिर हम समय के उनुशार ही वर्षा चुनाओ करते हैं। मैं खेत का चुनाव करते हैं अगर पहले उस खेत में शर्षो की बिजय की थी। तो शर्षो के फनों को रोटवयटर की साल्थ से एक दो बार अच्छी तरह से जुथाइख कर दे। ताकि सर्शों के फानों खेत में अच्छी तरह से मिट्टी में मिल जाए फिर आप हैरो की साथा से दो तीन बार अच्छी तरह से जुताई कर दे फिर आप लेजलेवर की साथा से खेत को संतल कर दे अगर खेत पिरानी है तो आप रोटावेटर की सायता से दो तीन बड़ जुताई कर दे फिर आप हैरो की सायता से उसकी एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे या फिर आप कल्टिवेटर की सायता से एक गहरी जुताई कर दे अगर खेत नहरी है तो खेत को लेजर लेवलवर की शायता से संतल कर दे ताकि खेत की सिचाई अच्छी तरक्षी हो जाई मिट्टी की जांच, सबसे पहले अपने खेत की मिट्टी की जांच करवा ले जिससे हमें यापता जाता है कि मिट्टी में कौन-कौन से पॉसकतों की कमी है वो खेत की मिट्टी किन-किन फसलों के लिए उप्यूकत है और इस मिट्टे में कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है जैसे केहू, चन्द, अरहर, सर्सू, राया, बरसीन, कन्न, अलू, मक्क, बाजरा, कबाच मिट्टे की जांसे हमें यह पता जल जाता के इस मिट्टे का पी-एच मान कितना है और इसमें कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है पाने की जाँच अगर आप फसल की विजाई के लिए नेरी पानी का इस्तेमाल करते हैं तो यह सभी प्रकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज का उंकौन सोपतिस्ट हो जाता है अगर आप टीवल के पानी से फसलों की विजाई करते हैं तो आप सबसे पहले टीवल के पानी की जाँच करवा लिए अगर टीवल का पानी पीने में मिठा है तो इसमें पानी का पीपियम जादा हो सकता है और बीज का उंकौन के समय यह एक समस्या बन जाता है अगर पाने का PPM20 से 6 कम है तो ऐसे कि प्रका की फचलों के लिए अच्छा है और इस theo बेजगांग कुर्ण 100 पर तिस सतक हो जाता है अगर पाने का PPM20 से 6 जाजा है तो में बेजगांगां स्फक्रीक्य करें नहीं पाता है अगर शिचाय के लिए जूर्ट पड़े तो हमें नेरी पानी का ही इस्तेमाल करना चाहिए खेत की त्याईए है गुबर की खाथ अगर आप खेत में गुबर की खाथ का इस्तेमाल करते हैं तो आट से दस टॉल दी एक अंकट के लिए प्रियापत रहती है कुबर की खाथ जमिन में अच्छी तरह भी खायकर जमिन को सुमतल कर देना चाहिए गुबर की खेते के लिए बुमी गुबर की खेते के लिए उंची जल निकास सबादी दूमट वा बलूई दूमट मिट्टी से रोत्म रहती है यह फसल सिंचित वा एसंचित दोंचेतरों में सफलता पर उगाई जा सकती है अलके सारी है वा लवनिय बुमी जिसका प्याच मान साड़े साथ से साड़े आठ तक हो वहीं पर गुबर की खेते हैं सानी से की जा सकती है गुबर के लिए एक जुताई मिल्टी पर लटने वाले हल या डिसक हैरों से क्रोश जुताई कर पाटा लगा देना चाहिए इसके उपरांत एक कर्टिविटर से जुताई प्रियापत रहता है जिसमें मर्दा नमी संक्सित रहे जुलाई जुन के दिवतियों पकवाड़े में ही करने चीए इस प्रकार त्यार खेत में खरपतवार कम पनपते हैं गुबर पसल के लिए जलवाईू गुबर एक सुका सहन करने वाली गरम जलवाईू के पसल है यह उन्च शेतरों में असानी से उगया जा सकती है जहां पर ओसित वार्षिक वर्षा 30 से 40 सेंटीमेटर तक होती हो विजों के अंकूर्ण वाई जड़ों के विकास के लिए 25 से 300 सेंटीमेटर के निचे तामान उप्यूकत होता है गवार एक परकास से विदन से फसल है अता इस फसल में फूल वय फलियों का निवान के वर्षिक के मौसम में ही होता है अता दिक बारिस वर्षांत वाट ठंड को या सैन नहीं कर पाती है जिन छेतरों में अता दिक गरमी पड़ती है पंतु सिचाई की सुविद्धा उपलब्ध है वहाँ पर गवार की खेती से बरपूर पैदावार दी जा सकती है सुशक और अज सुशक दोनों दसाओं में इसकी खेती असानी से की जा सकती है गवार एक उसन कटे बंद्या फसल है जो 18 से 30 डिग्री सेलसिशिस के उसातामाल मरपकती है ख्रेब की गरम और आदर जलवाईयों के काण पेड़ों की वर्दी बहुत अच्छी होती है सर्दी के मौसम में इन फसलों की के तिलाब दैग नहीं होती है यह फसल सभी परकार के मिट्टी में उगाई जा सकती है अच्छी जल्म निकास वाली मद्यम से भारी मिट्टी में फसल अच्छी तरह से बढ़ती है यदि मिट्टी की सतह साड़े साथ से आठ की बीच है तो फसल अच्छी तरह से विक्षित होती है जिसे फसल की पैदावार में अच्छी वर्द्दी होती है फसल पत्ति या फसल चकर फसल चकर को क्रोप रोटेशन के नाम से भी जाना जाता है किसे निश्चित भूमी में निश्चित समय बारी फस्लों को लगातार आदल बदन कर बोना ही फसल चक्र कराता है फसल चक्र का मुद्ध क्या उद्धिया किसी भी तरह के पोद्धे के लिए भूमे में मुझूद पोशक्दतों के जोशुदूपियों किसे भूमे की बहुतिक और जविक सित्ति में संतुलब बनाया रखना होता है लगातार फसल चक्र अपनाने से किसान भाई को फसल में आने वाली की तरह की परिशानियों से छुटकारा मिलता है फसल चक्र का इस्तेमाल कर किसान भाई अपनी भूमी में से लगातार अच्छी फसल ले सकते है और इसके अपनाने से खेत की उरुक सकता भी बनी रहती है गुण आ जाते हैं भूमी के अंदर विशेले गुण उत्पन हो जाने पर भूमी पाई जाने वाली चोटी प्योगी मित्तर कीट नश्ट हो जाते हैं और भूमी दीरे-दीरे बंज़रू रूप जान करने लगती है फसल चक्कर के फाइदे फसल चक्कर के बनाने से भूमी की उर्ख सकती बनी रहती है फसल चक्कर के बनाने से भूमी में अमलिय और सारी गुण पोशकतत्त और जविक पदार्तों की मातरा संतूलित रहती है फसल चक्कर के बनाने से फसल में कई तरह के कीट और बीजजनित रोग नहीं लगती है इसके बनाने से फसल लों में पैदा होने से बचती है फसल चक्र अपनाने से फसलों में रोग भी कापी कम ही देखने को मिलती है जिसकी वजह से किसान भायों दोरा रसनेक दोयां पर क्या जाना वाला कर्ची भी कम हो जाता है फसल चक्र के दोरान भली वाली फसलों के बहुने पर खेत में नाइट्रोजन की पू अधिक पुसंद तब तो गरण करने वारी फसलों की खेत के बाद खेत को एक वार खाली छोड़ देना चीए, किसी भी विशेश रोग के लगने पर उस फसल को लगातार खेत में नहीं उगाना चीए, जिन फसलों की जड़े अधिक गराई में जाते हैं उन फसलों की बाद ज जुर्ट वाली फसलों को उगाना चीए, देख सिचाई वाली दान जैसी फसलों के बाद कम सिचाई वाली जुर्ट की फसलों को उगाना चीए, देख लेने वाली फसलों की बाद जिन फसलों की उरुक की कापी कम आव सकता हती हैं उन्हें उगाना चीए, इस परकार हमें पसल कर अपनाना चाहिए भीज का चुनाओ हमें एक ऐसी वराइटी का चुनाओ करना होता है जो वराइटी अच्छा उत्पादन देती हो जिसका उत्पादन ज्यादा से ज्यादा होता हो और जिसकी मार्केट में बहुत ज्यादा मांगो और उसका बहुत भी अच्छा हो क्य के एक बड़ी आ क्वालिटी का जी अमेंक अच्छा उत्पादन और मुनाफ़ा दे सकता है बीज की 59 किसमे गवार की 19 किसमे बजार में गवार की कई उनत किसमें देखने को मिल जाती है जिनें चारे दाने और अरीफलियों के दार पर तीन बागों में बाटा गया है उनत किसमें इस प्रकार है दानों के लिए उनत किसमें अजजी 365, अजजी 563, 220 अरीफलियों तो उनत किसमें IC 83, M 83, पुसा मौसमी अरेचारे के लिए उनत किसमें ये मुख्यत अरेचारे के लिए उनत किसमें की जाती है बुंदेल गवार 3, गवार करनती, बुंदेल गवार 2, गोराट 80, बुंदेल गवार 1 अगर आप पैदावार के लिए उनत किसमें का ही चुनाप करना चीए अगर आप अरेच चारे के लिए उप्योग करते हो तो अरेच चारे वारी उन्नत किसमों का उप्योग गौर के बीजों की मातरा वह बीज उप्चार यदि आप गौर की फसल दानों और अरिफलियों के लिए करना चाहते हैं तो एक एंकड के लिए दाने की फसल के लिए 5-6 किलो बीज परियापत रहता है और अरिखाद फसल में 15-16 किलो पर्तियंकड बीज की जूर्ट होती है इसके इलावा आप अरेचारे के लिए फसल का उप्योग करना चाते हैं तो सोड़ा से सतरा किलो पीज परतियंक कड की जूर्ट होती है। इन विजो को खेत में लगाने से पहले उन्हें कैप्टान या बावस्ट्रिंग की उच्छित मातरा में उप्चारित कर लिए। अब आई यार यानि सबसे पहले हम फंगिसाइड से बीज को उप्चारित करते हैं फिर इन्सेक्टिसाइड से बीज को उप्चारित करते हैं फिर आज जो भी हम कल्चर से हम उप्चारित करते हैं फंगिसाइड को उप्चार करने का मुख्या उद्यस्या है फंगस की बिमार कि रोक थाम के लिए क्या जाता है और इन्सक्टिशाद दों के उप्चारित Town के JR Це डिमग जैसी रोक थाम के लिए क्या जाता है और जोविम कल्चर का फियो क्योंग खेथ में जवानों की शंख्या बढ़ाने के के लिए उप्योग किया जाता है जिससे खित में जुआणों की संक्या बढ़ जाई जिसे कि एक अच्छी फुसल पराप्त हो गुवार फुसल में खादे हो उरुवरक गुवार दलानी फुसल होने के का नाइट्रोजन की कुछ आपरती वातावरन की नाइट्रोजन को जोड नाइट्रोजन की मातरा बुवाई के समय खेत में डाल देनी चाहिए इसके तरित गुवार की विजाई को बुवाई से पहले राजुबियम कल्चर की 600 ग्राम मातरा को एक लेटर पानी वीवर डाइसोग्राम गुड के गोल में 15 किलोग्राम भी उसको पचारित कर चाहा मे सुखा कर बोना लब द्याक रहता है खेत की तैरी के समय पांस टन गुबर या कंपोस्ट कार्ड या दो तिन वर्स में एक बार अवस्य प्रयोग से पहले मिट्टी गिजांस करवा लेनी चाहिए गुवार की विद्दी अधिक पैदावार के लिए गुवार की बुवाई ह देख मलती है और फशल की देखबाल करने में विए असानी रहती है गुवार के विद्दी की दूरी पंटी से पंदा सेंटीमेटर करने चीए घराई चार से पांट सेंटीमेटर पर करने चीए बुआए के समय भूमियों में प्रियापत मातरा में नम्यों होने चीए जिससे बीज का जम्माव शिग्रहवा प्रियापत मातरा में होसके अगर आपने नेरी छेत्र में विजाई की है तो आप इसकी मेड मना दे फिर आप इसमें खरपतवार नेंतर के लिए पेंडा में लिथियां 30% EC का 50-500 mm को डाइसोलेटर पानी में मिला कर इसका चुटकाओ कर दे जिसे की केद में खरपतवार नहीं होगे खरपतवार नेंतर गवार की फसलों को खरपतवारों से पूर्ण तया मुक्त रखना चीए समाइने फसल बुआई के 15-20 दिन बाद की तरह के खरपतवार निकल जाते है जिसमें जंगली जूट जंगली चरी वाद दूब गास परूँक है गवार की फसल में समासमा पर निराई गुडाई करके खरपतवारों को निकलता है रहना चीए इससे पूद्ध की जोड़ों का विकास भी अच्छा था है और जोड़ों में वायू संचार भी बढ़ता है दाने वाली फसल में वैसालिन 1 लोग पर 3 एक्टेर की दर्से खेट में बवाई से पूरो मर्दा की उपरी 8 से 10 संटिमेंट से चत्ता बार चुटकाओ कर खत्र पार और उपा नियंतर पाया सकता है करपतवारों के नियंतरन एतू फसलों की बुवाई के दो दिन पस्चाथ पैंडा मेलित्यान 30% इसी का भी छिटकाओ कर सकते हैं बिजाई के 30 दिन बाद खेत में करपतवार उग जाते हैं जिस करपतवार उगने के बाद हमें उसकी निराई या गुडाई आचसे ही कर देनी चाहिए निराई या गुडाई करने के बाद अगर खेत की सिचाई करनी है तो 30 दिन बाद हम खेत की सिचाई कर सकते हैं जल परबंदन अगर खेत में पानी का बराव ज़्यादा हो सकता है तो हमें उसके जल निकासी का परबंदन करना चीए क्योंकि गुआर की फचलों में ज़्यादा पानी की जूट नहीं होती है गवार की फसल में कीट वरोग प्रवंदन दिमक फसल के पोदों की जोड़ो को खाकर ये नुक्सान पुचाती है बॉआई से पहले अंतिम जुताई के समय खेत में किलून पोस एक पॉइंट पांच पत्ति सतिया कलोरिफाइस पाउडर बीश से 25 किलो परती एक्टेर की दर से भूमी में मिलाने चाहिए बॉने के समय बीश को कलोरिफाइर इस केट ना सकी दो मिली लेटर मातरा से पत्ति किलोग्राम बीश की दर से प्चार कर बॉना चाहिए नमबर दो कातरा इस कीट की लट पारंबे का वस्ता में फसल के पोदों को खाकर नुक्सान पुचाती है इसके नियंतरन के लिए खेत के आस पास पाई रहनी चाहिए तथा खेत में प्रकॉप होने पर मिथाईल पैराथियोन या क्यूनोल फास एक पाइंट पास पत्ति से चूण की 20-25 किलोग्राम आतरा पत्तियक डग की दर से बुरुकनी चाहिए मोहिला या किट पोदक के कमल बागो का रशुक्स पर फसलों को आनी पुचाते है इसके नियंतरन हत्तु मोनो कोड़ोट फास आदा लिटर अतरा को 500 लिटर पानी के गोल में मिला कर चुटकाओ कर देना चाहिए इन किटों के नियंतरन के लिए ट्राइजोफोस या मेला थ्यान की एक लिटर मात रखो पानी में गोल बना कर परत्तिय एक्टर की दर से छुटकाओ करना चाहिए वेक्ट्रियर बलाइट यागवार की बहुता निकर बिमारी है इस बिमारी के उपर गोल अकार के दब्बे बनते है इस बिमारी के नियंतरन है तो रोग रोधी किसमों का उगाना चाहिए बीज को 2 ग्राम से ट्रेप्टो सैक्लिन से परती किलो बीज की दर से उप्चारित करकर बोना चीए छाचिया इस रोग के कांड़ पोद्य के उपर स्पेद रंग के पाउडर का आवरन बन जाता है इस रोग के नियंतरन है तो 25 किलोगराम भुवाई के 30 से 40 दिनों बात खेत में फुटाओ बढ़वार और फुलों की संक्या में जबरदस्त वद्दी करने क पंदरा से 20 दिनों के अंतराल में हमें 2-3 स्प्रेक करने चीए चिपवाय रहतेला की रोग थाम के लिए हम मौनो क्रोटोफास या इंडिकलोराइड या टाटा का असाटाप जैसी दुआइक यों का शटकाओ करना चीए अन्य केटवाय रोग रोग के रोग थाम के लिए नसदे की डोक्तर से भी संपरक कर सकते हैं इसके बाद बाद जैसे ही पैदवार पसल की कटाई शुरू हो कि कर लेने ची सबस А reminds me दूब में शपआ लेना चीहाँ इसके बाद हमें इसकी relationship कड़ाई कर लेने चीहाँ कड़ाई करने के बाद हमें इस फसल का बंडान कर देना चीहाँ अगर अपको ये मेरrie video पसंद आए तो इस video को ज्यादर से ज्यादर like, share यह हिंदिन टेक्निकल फर्मियों को स्काइक रिए फरेट निया लिस इंवा आखाएं